वाही गुरुजी का खाल्सा वाही गुरुजी की फते दश्मेश पिता गुरु गोबिन सिंग जी दसम गुरंथ वेच कुंडरिया छांद वेच बचन कर देहन कल जुग के अंथ समय सत जुग लागत आद दीनन की रच्छा लिये तर है रूप अनाद तर है रूप अनाद कलहे कव तक कर पारी सत्रन के नासारत नमित अवतार अवतारी गुरु गोबिन सिंग जी महाराज फरमौंदेहन के कल युगदे अंत वेले जद साथ जुग दा आराम्ब होन लगेगा उस वेले अनाद पुरुष दीनना दुख्या दी रच्छा लाई अवतारी रूप तार करनगे दीनना दी रच्छा ले कल युग कलह विच वटे कौतक करनगे अते वेरियां दे विनाश लई काल पुर्क अवतार तारन करनगे गुरु गोविन सिंग्जी महाराज सविया शंदिविच फरमोंदेहन पाप संभू बिनासन को कल की अवतार कवाएंगे तुर्कच तुरंग सपच बढ़ो करकाड किरपान कमपावेंगे निकसे जिम केहर परबतते तस सोब दिवाल्य पावेंगे पल पाग पया एह संभल के हर जू हर मंदर आवेंगे महाराज जी फरमोंदेहन के सारयां पापानू नश्ट करन लई अकाल पुर्ख कल की वतार खवाउनगे तुर्की स्तान दे खंबावाले वड़े कोड़े उत्ते सवार होके हाथ विच किरपान नू कड के कुमाणगे जे में परबद विच्चों शेर निकल दा है उस तरह एह मंदर विच्चों निकल दिया शोबा पाणगे अर्साथ जे में ही उस मंदर तो बाहर आउनगे तेना दिशोबा होवेगी एह संबल शेहर दा वड़ा पाग है के प्रबु जी देवाले हर मंदर विच्च आउनगे सर्बंस दानी जी अगे फरमांदेहन रूप अनूप सरूप माहा लख देव अदेव लजावेगे अर्मार सुधार के टारकने बहरो कल तरम चलावेगे सब साध उबार लहे करदेह दुख आंच ना लागन पावेगे पल पाग पया एह संबल के हर जू हर मंदर विच्च आवेगे सर्बंस दानी पिताजी फरमांदेहन जिनादा अनूप रूप होवेगे उनादे महांस रूप नूवेगे देवते अते दैंत दोवे लजादा अनूव करनगे बैरियानू मार के तर्ती उतते सुधार करनगे आथे बहते पापानू दूर करके फिर काडियोग विच अपना तरम चलाऊंगे आपना हाथ देके सारे साधू रूजी वालयानू उबार लेनगे आथे उनानू दुखांदा सेख तक नहीं लगन देनगे इस संबल लगरता ही वड़ा पाग है कि प्रभु जी देवाले विच आनगे एस से तरह जैसी इतिहास नू फ्रोलिये ताशिरी गुरु तेक बहादर सहेब जी पाशाही नौमी गुर्दवारा तमतान सहेब जीन्द जो कि नर्वाना हाईवे ते उत्ते स्थित है इस गुर्दवारे विच भी जेमे की संत बाबा बलवान सिंग जिसे वोड़े वाले ब्रहम गयाने उच्छकोटी महापुर्ष बचन कर दे हने कि इस स्थान दे उत्ते वी बहुत बढ़े नगारे पहेने जो कि जदकल की वताराऊन गेता और नगारे अपने आप ही वजण गे इस गुर्दवारे दा भी बहुत महान और वड़ा ते हास है इस स्थान दे शिरी गुरु तेग बहादर साहिब जी दी पवित्तर शर्न शो प्रापत है गुरु साहिब जी पटयाला लहरा गगा आदक स्थाना तो हुंदे होए सम्मत स्तारां सो तेई बिक्रमी नो पूर्व यात्रा समे इथे लगातार तिन मेने ठेरे गुरु साहिब स्विरे शाम सिक संगतावनों गुर्बानी की इतन सुना के निहाल कर दे रहे पोठोहार जो की हुनता पाकिस्तान बिच है पोठोहार दी संगत ने इतने गुरु साहिब नो बहुत सारी माया पेड़ कीती गुरु जी ने ओह माया दगो नाम दे जाटनों दे के बचन कीता के थे संदर गुरु कर तरमशाला अते संगताँ दे जल शकल नई खू लगवाव गुरु साहिब दे जान पिच्छों ओह माया दगो ने आपड़ा नीजी मकान नीजी खू बनाओन ते खर्च कर दिती काफी समय बाद दगो टाल तरनलई दिली गया वो ते अचानकी ही गुरु साहिब मिल गई गुरु तेक बहदर जी गुरु जी ने कहा दगो ओ माया गुरु कर अते खू बनवान लई खर्च दिती है दगो ने कहा कि मैं लालच वस हो के उस माया नाल मैं आपना ही कर अते खू बनवा लिया है बक्षन हारे गुरु जी ने केहा दगो खेता विच तमाकू दी खेती नहीं करनी ना ही तमाकू कर रखना है पेंड आके दगो ने इस दे उल्ट ही किता सम्मत सारांसो बत्ती नू गुरु साहीब जदों दिल्ली जानदे होए इत्थे ठहरे ता दगो दी हुकम अदली दा पता महाराजीनू लाग गया आते गुरु जी ने बचन कीता बचन कुछ हिस्वरकार सी दगों तेरे कर लिटनगे गदों जित्थे कुवा नाचक उत्थे उगणगे अक गुरु जी ने आखिर एहे जो बचन करे सी हो पूरे होए आते उस समय गुरु जी दे नाल पाई नादलाल जी दे खांदान विच्चों पाई मिहा जी सन जो कि तानमा नाल जल दी सेवा कर दे सन गुरु जी ने खुश हो के तोसा नशान साहिब दे दस्तार दे के इस थान दा मुख सेवा दा आप जिनो था पे आतल भचन कीते की तुसी एत्थे गुरु नाल जी दी बानी दा पर चार करना है इस थान दी बहुत महानता है शीरी गुरु गुबिण सिंग्जी ने इस थान नो साचच्खंड शीरी हजूर सहब दी दरसनी द्योड़ी दावर दिता है अते एवी लिखया है कि हजूर सहीब दी जो यातरा करेगा उस दियातरा इस दे दरसना तो बात जरूर सपल होवेगी एते हर महिने मरस्यादा दिहाडा ते सलाना होला महला ते दुशारा बड़ी तूमता नल मनाया जानदा है एस थान बहुत ही महान है आते मिहा सिंग जी दा बहुत सिक्यत हास विच बहुत बड़ा देन है मिहा सिंग जीनों गुरुत एक बहुत दर जीदा एक एवी बचन सिखा कि मिहा जित्थे जाएंगा तो उत्थे मीप वादेंगा ते आप जीनों जे एहे वीडियो पसंद आया होए किरपा करके सारी संगतनाल शेर जरूर करो सड़ मक्सित तो हनूं किसे वैंपरम विच तपाना बिलकुल भी नहीं है सगो सिख एतिहास नाल जोड़ना है बानी पुलचुक अक्खरवाद काट उच नीच महरज माफ करना सारी संगता पला करना संसार्दे विच एजो करुना नाम दी बमारी फैली होई है सचे पाशा किर्पा करना महरज हाथ देके सारे संसार्दी रखे आप करना दसम गरंथ दी एक प्लेलिस्ट भी बनाए गई है किर्पा करके वो प्लेलिस्ट नो जरूर तुसी चलाओ उस दे विच आपाउन अग्ये तो अग्ये हो दसम गरंथे नाल इतिहास जो है अग्ये तो के आप जोड़ांगे आओ सारे कठे मिलके फते बलाएए वाहे गुर जी का खालसा वाहे गुर जी की फते